हेलो मेरे जिगर के छल्लो, कैसे हो आप? मैं आपका दोस्त और आज का होस्ट स्वागत करता हूं आपके favourite gaming YouTube channel Game Definition में। और आज हम डिस्कस करेंगे अपनी नई अपडेट के बारे में। और तेरी की ये अजीब सी हरी लाइट कहां से आ रही है भाई? मुझे तो लगता है वहां पर जरूर डिस्को पार्टी हो रही होगी। तो चलो मैं भी वहीं जाकर थोड़े ठुमके लगा लेता हूँ। बहुत दिन हो गए कोई पार्टी नहीं की मैंने, आज आएगा ना असली मजा। और मुझे तो लगता है कि सब तमंचे पर डांस कर रहे होंगे, मुझे भी करना है यार।
अरे देखो वीडियो लोग, हमारे साथ कौन नाचने आया है। इस नीले पकौड़े पर लाल चटनी डालकर तो मैं खाऊंगा।
क्या भाई यहाँ पनीर के पकोड़े भी है? जल्दी बताओ ना कहाँ है भाई, मैंने तीन दिन से कुछ नहीं खाया।
अरे तू ही पकौड़ा है बे, भाग मत, जल्दी से मेरे मुंह में आकर बैठ जा।
हाँ हाँ, तेरा मुंह बचेगा तो ही तो मैं उसमें बैठूंगा ना। दोस्तों ये ज़ॉम्बीज तो बहुत खतरनाक है और बदतमीज भी है, ये मुझे खाएं उससे पहले ही मैं इनको खा जाता हूँ। मगर ये सब तो एरिना में बंद थे, लेकिन आज खुले सांड के जैसे कैसे घूम रहे हैं। इनको तो मैं चुटकी में ही खत्म कर देता हूँ। मगर ये क्या, ये तो कोफिन में से दोबारा निकल गए। मुझे लगता है इन्हें मारना नामुमकिन है और मेरी गन की गोलियां भी खत्म होने वाली हैं। और अब तो हमारे वाइस टाउन में सिर्फ एक ही बंदा हमारी मदद कर सकता है और वो है हमारे प्यारे टिप्सन दादा। तो चलो हम जल्दी से उनके पास चलते हैं। अरे टिप्सन दादा,
क्या हुआ रोप हीरो, यूं भागे भागे क्यों आ रहे हो? कहीं तेरे पीछे पागल कुत्ते तो नहीं पड़ गए?
टिप्सन दादा, कुत्ते नहीं जो ज़ॉम्बी, वो भी एक नहीं बहुत सारे।
आ, कैसे ज़ॉम्बी? कौन से ज़ॉम्बी की बात कर रहे हो?
टिप्सन भैया, वो एरिना वाले खतरनाक ज़ॉम्बीज बाहर आ गए हैं।
हाँ यार, मुझे भी ऐसा ही लग रहा था, मगर अब तूने कहा है तो मुझे विश्वास हो गया है।
भैया आपको उन ज़ॉम्बीज के बारे में कैसे पता?
ओहो यार, उन्होंने मेरा बहुत कीमती सामान चुरा लिया है।
क्या बोल रहे हो भैया, कहीं उन्होंने आपका वो कीमती सोने वाला हार तो नहीं चुरा लिया?
नहीं छोटे, उससे भी ज्यादा कीमती सामान था वो, पूरे बारह रुपए वाली मैगी के तीन पैकेट, कोई यिप्पी विप्पी नहीं। और मैंने सोचा था कि उन तीनों पैकेटों को सुबह शाम रात को खाऊंगा, मगर जब मैं घर पर नहीं था ना, तब वो ज़ॉम्बीज के बच्चे मेरे घर में आकर वो तीनों मैगी के पैकेट अपने साथ ले गए।
तो भैया उनको हराने का कोई रास्ता तो बताओ, बताओ ना।
रुक, मैं कुछ सोचता हूँ। हेलो, अरे अरीना वाले बिग बॉस, तुम्हारे पालतू ज़ॉम्बीज बाहर आ गए हैं, तुम उनको जल्दी से वापस बुला लो, नहीं तो मैं उनको खींच खींच कर लाफा मारूँगा और उनके बाद तुम्हारी भी वाट लगा दूँगा।
टिप्सन दादा, ये आप क्या बोल रहे हो? आप उन लुखे ज़ॉम्बीज को कैसे मारोगे? क्या आपको नहीं पता वो एक नहीं बहुत सारे हैं? और जब मैंने उनको अपनी गन से मारा था तो वो दोबारा से आने लग गए। मैं तो बाल बाल बचा हूँ वहां से, तभी तो आपके पास आया था भागा भागा।
छोटे, मुझे एक बात तो बता, क्या वहाँ कोई कॉफिन भी थे?
हाँ भैया, एक नहीं पूरे तीन तीन कॉफिन थे वहां पर।
मुझे अब सब कुछ समझ आ रहा है, तू ऐसा करियो उन कॉफिन के नीचे सुतली बम लगा दियो।
भैया वो तो है ही नहीं, अब क्या करूं?
ओ यार, चल तू रॉकेट लॉन्चर ही ले लियो।
मगर वहां पर तो इतने सारे ज़ॉम्बीज हैं, अगर मैं उनके कॉफिन तोड़ने लगा और वो मुझे आकर तंग करेंगे तो?
उसका भी इलाज है तेरे टिप्सन दादा के पास। उन ज़ॉम्बीज को शांत करने के लिए तू डांसिंग ग्रेनेड को उन पर फेंक दियो और फिर देखियो कमाल।
ठीक है भैया, देखो अब मैं पूरी तरह से तैयार हूँ।
जा छोटे, जल्दी से भाग कर जा और मेरा नाम रोशन कर। और हाँ, मेरे वो तीन अनमोल मैगी के पैकेट भी याद से वापस ले आइयो।
ओके भैया, मगर वो सारे ज़ॉम्बीज तो वहां से गायब हो गए थे, लेकिन अब मुझे वो कहां पर मिलेंगे? मैं उनको कैसे ढूंढूं?
रोप हीरो भाई, उनको ढूंढना तो बहुत ही आसान है। जहाँ पर भी ज़ॉम्बीज होंगे वहाँ पर ग्रीन लाइट निकल रही होगी।
ठीक है दोस्तों, अब हमें टिप्सन दादा ने ज़ॉम्बीज के बारे में सब कुछ बता दिया और देखो वो रही ग्रीन लाइट।
ओए रोप हीरो, ज्यादा टाइम बर्बाद मत कर और जाकर झंडे गाड़ दे।
तो चलो फ्रेंड्स, अब हम लोग जल्दी से जाकर उन गंदे ज़ॉम्बीज का सफाया कर देते हैं। और आज तो हम उनकी ऐसी हालत करेंगे, ऐसी हालत करेंगे कि वो कभी दोबारा लौटकर हमारे वाइस टाउन में कदम नहीं रखेंगे। और देखो हम तो उनके इतने पास भी पहुंच गए। ओए ज़ॉम्बी, इधर देख, अब मैं तुम्हारा सफाया कर दूंगा, क्योंकि टिप्सन दादा से मैं कुछ खास सीख कर आया हूँ। देखो अब मैं तुम्हें ऐसा नचाऊंगा, ऐसा नचाऊंगा कि तुम्हारे पैरों में दर्द होने लग जाएगा। दोस्तों मैं यहाँ पर चारों तरफ डांसिंग ग्रेनेड को फेंक देता हूँ, जिससे कोई भी ज़ॉम्बी डांस का मजा लेने से रह ना जाए। देखो यहाँ सब नाचने लग गए। अब मैं ऐसा करता हूँ, अपने आरपीजी से इस सामने वाले कोफिन को फोड़ देता हूँ। और देखो दोस्तों, जैसे ही मैं इस पर हमला कर रहा हूँ ये तो डैमेज होता जा रहा है। और लो भाई, ये तो फट भी गया और हमें इतने सारे पैसे भी मिल गए। मगर यहाँ तो कोफिन में से और भी ज़ॉम्बीज आ रहे हैं, तो मैं जल्दी से इन सबको भी नाचने पर मजबूर कर देता हूँ। हाँ, अब ये सब ज़ॉम्बी तो नाचने लग गए, तो मैं अपने काम को अंजाम दे देता हूँ। ये देखो दोस्तों, ये दूसरे वाला कोफिन भी अब तो खत्म हो गया। अब बचा है सिर्फ एक कोफिन, तो हम उसे भी नहीं छोड़ेंगे। लो भाई, ये तीसरा कोफिन भी निस्ते नाबूद हो गया है।
अरे ज़ॉम्बीज, अब तुम्हारा क्या होगा? चलो थोड़ा सा नाच के ही दिखा दो, क्या पता मैं खुश होकर तुम्हारी जान बख्श दूं। दोस्तों ये अच्छा तो नहीं नाच रहे, तो चलो इन्हें साफ कर देते हैं। अरे वाह फ्रेंड्स, देखो यहाँ तो चारों तरफ इतना सारा पैसा ही पैसा है। अगर मैं इस सब को इकट्ठा कर लूंगा तो मजा ही आ जाएगा। चलो छोड़ो, हम इसे नहीं लेते, इसे पुलिस वाले आकर अपने आप कलेक्ट कर लेंगे और हमारे वाइस टाउन में कुछ नया बना देंगे। तो फ्रेंड्स I hope आपको आज की ये नई अपडेट वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। तो जल्दी से लाइक वाले बटन को दबाओ और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। और हाँ, एक बात तो मैं आपसे कहना ही भूल गया, अगर आपको ये वीडियो देखकर मजा आया है तो जल्दी से इसे अपने प्यारे दोस्तों के साथ भी शेयर करो, जिससे वो भी वीडियो का मजा ले पाए। तो ओके फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, लव you सभी को।